समय, एक अविरल नदी जो अनवरत बहती है, हमारे जीवन और हमारे आसपास की दुनिया को आकार देती है। फिर भी, पहेली बनी हुई है, क्या हमें समय को ही बदलने की कोशिश करनी चाहिए या खुद को उसकी लय में ढालना चाहिए? ये प्रश्न मानवीय इच्छाओं और आकांक्षाओं के मर्म को उजागर करता है। बाहरी परिस्थितियों को बदलने और आंतरिक परिवर्तन को विकसित करने के बीच तनाव को उजागर करता है। समय को बदलने की खोज अनियंत्रित पर नियंत्रण की मानवता की अंतर्निहित इच्छा से उत्पन्न होती है। प्रौद्योगिकी की प्रगति के साथ मानव जाति ने समय यात्रा सिद्धांतों और उम्र बढ़ने के शमन जैसे नवाचारों के माध्यम से समय के प्रभावों में हेरफेर करने का प्रयास किया है। गलतियों को सुधारने या भविष्य की झलक पाने के लिए अतीत को फिर से देखने का आकर्षण निर्विवाद है। फिर भी समय की धारा बदलने से नैतिक दुविधाएं और विरोधाभास पैदा होते हैं, जो वास्तविकता के ताने बाने के साथ छेड़छाड़ के संभावित परिणामों पर चिंतन को प्रेरित करते हैं। दूसरी ओर, स्वयं को बदलने का दर्शन प्राचीन शिक्षाओं और आध्यात्मिक परंपराओं के ज्ञान में अपनी जड़ें पाता है। यहाँ आधार यह है कि समय अपरिवर्तनीय रहता है। इसके प्रति हमारी प्रतिक्रियाएं रूपांतरित हो सकती हैं। व्यक्तिगत विकास, आत्म जागरूकता और लचीलापन जीवन की चुनौतियों से निपटने में आवश्यक घटक के रूप में उभरते हैं। खुद को बदलकर हम समय की लय के अनुरूप ढल जाते हैं और इसके उतार चढ़ाव के बीच पनपने की क्षमता विकसित करते हैं। यह आंतरिक परिवर्तन न केवल हमारे व्यक्तिगत अनुभवों को बढ़ाता है, बल्कि हमारे परिवेश पर भी सकारात्मक प्रभाव डालता है। बदलते समय और स्वयं को बदलने का मेल मानव एजेंसी की प्रकृति में आत्मनिरीक्षण को आमंत्रित करता है। तकनीकी प्रगति एक ऐसी दुनिया की झलक पेश करती है जहां समय को वश में किया जा सकता है। फिर भी वे ऐसे हस्तक्षेपों के परिणामों के बारे में दार्शनिक प्रश्न उठाते हैं। स्वयं को बदलने के लिए, एक गहन प्रयास के लिए, समर्पण, आत्मनिरीक्षण और प्रयास की आवश्यकता होती है, जिसके लिए अक्सर किसी के विश्वासों, मूल्यों और व्यवहारों की गहन खोज की आवश्यकता होती है। सच में, इस पहेली का द्वंद्व दो परस्पर अनन्य रास्तों के बीच एक विकल्प नहीं है, बल्कि यह इस बात की खोज है कि ये रास्ते कैसे आपस में जुड़ते हैं। जबकि तकनीकी साधनों के माध्यम से समय बदलना एक काल्पनिक खोज बनी हुई है, स्वयं को बदलने का मूल्य एक व्यवहारिक और परिवर्तनकारी यात्रा के रूप में कायम है। इन अवधारणाओं के बीच संतुलन बाहरी नियंत्रण की सीमाओं को पहचानने और आंतरिक विकास के सशक्तिकरण को अपनाने में निहित है।
अंत में, समय बदलें या खुद को बदलें की पहेली बाहरी नियंत्रण की इच्छा और आंतरिक परिवर्तन की क्षमता के बीच एक विचारोत्तेजक संवाद प्रस्तुत करती है। जैसे जैसे हम जीवन की जटिलताओं से गुजरते हैं, हम पाते हैं कि समय के कठोर प्रवाह के साथ तालमेल बिठाने के लिए इन दृष्टिकोणों के सामंजस्यपूर्ण मिश्रण की आवश्यकता होती है। चाहे हम समय के रहस्यों का दोहन करना चाहते हों या आत्मविकास की यात्रा पर निकलना चाहते हों, दोनों ही खोजों को अपनाने में ही हम अपने मानवीय अनुभव के वास्तविक सार की खोज करते हैं।